चलिए सीधे लिए चलते हैं दुर्ग, जहां हमारे सहयोगी सुबोध तिवारी हमारे साथ जुड़ गए हैं। सुबोध, दुर्ग में आज क्या कुछ विशेष देखने को मिलने वाला है?
तीन बड़ी खबरें हैं आज जिले में। एक तो प्रधानमंत्री नरेंद्र दामोदरदास मोदी आने वाले भारतीय जनता पार्टी के भिलाई जिला कार्यकारिणी में बड़ी बैठक आयोजित है और आज बारह बजे स्वयं राज्यसभा सांसद सुश्री सरोज पांडे इस बैठक का नेतृत्व करेंगे और इस बैठक में वो तमाम तरह की जिम्मेदारियों और आयोजन को लेकर जितनी भी बड़ी बातें हैं उसे की जाएंगी। चूंकि पी एम आ रहे हैं तो पी एम आ रहे हैं तो किसी भी तरह की लापरवाही कोताही बर्दाश्त नहीं की जाएगी और हर कार्यकर्ता को एक बड़ी जिम्मेदारी दिए जाने की तैयारी भारतीय जनता पार्टी के द्वारा आ, की जा रही है। ये तो रही राजनीतिक बात। अब अगर हम दुर्ग पुलिस के बारे में बात करें तो अभी आ, जो पिछले दो दिनों से एक आ, मामला रहा फर्जी ई डी टीम का, जिन्होंने पारक कॉम्प्लेक्स में विनीत गुप्ता नाम के अनाज व्यापारी को ठगा था, उसमें एक बड़ी अपडेट ये आई है कि अब दुर्ग पुलिस ने पंचानवे लाख रुपए बरामद किए हैं और साथ ही सात आरोपियों को हिरासत में लिया है। ये पिछले दो दिनों से इन्हें हिरासत में लिया गया था, गिरफ्तार किया गया था, लगातार पूछताछ चल रही थी, कड़ाई से जांच पड़ताल चल रही थी, दिन रात पुलिस एक करने में लगी हुई थी और अंततः इस मामले का खुलासा इस प्रकार से होने वाला है कि अब पंचानवे लाख की बरामदगी सात आरोपियों से कर ली गई है। जी
जी सुबोध, मौसम को लेकर अपडेट ले लें। रायपुर में आज बारिश का अनुमान है, दुर्ग में क्या कुछ स्थिति है, क्योंकि गर्मी लगातार बढ़ रही है?
जी बहुत सही कहा आपने कि जिस तरीके से मौसम में आ, मौसम में यह देखने को मिल रहा है कि गर्मी लगातार बढ़ रही है, मानसून बारिश आ, होने के बाद भी लगातार आ, गर्मी बढ़ती ही जा रही है, सूर्य की किरणें बिल्कुल तेज हैं और लोगों पर कहर ढा रही है। और आ, मौसम वैज्ञानिकों की बात माने तो अभी कुछ दिन और यही स्थिति बनी रहेगी। बादल आसमान से गायब हैं, सफेद बादल दिख रहे हैं, बरसाती बादल बिल्कुल भी नहीं दिखाई दे रहे और यही वजह है कि कुछ दिनों के अंतराल के बाद ही एक बारिश की संभावना है और अच्छी बारिश की संभावना जताई जा रही है। और एक बड़ी बात और यह भी बता देना चाहूंगा कि जिस तरीके से हम मौसम के बारे में बात कर रहे हैं तो उसी इस पर बात करें कि फसल को लेने को लेकर हालांकि किसानों की तैयारी पूरी हो चुकी है, लेकिन जो सब्जी व्यवसायी हैं वो काफी परेशान हैं। कुछ दिनों की बारिश के बाद जिस तरीके से अब सूखा दिन निकल रहा है उसमें सब्जियां सड़ने लगी हैं और यही वजह है कि टमाटर की आवक भी कम हो गई है और टमाटर एक सौ बीस रुपए किलो दुर्ग जिले में इन दिनों बिक रहा है। जी।
जी सुबोध, सुब, तमाम जानकारी के लिए धन्यवाद सुबोध आपका।